जय श्री गणेश जी, हर हर महादेव। मैं हूँ आचार्य Sandhya Saxena, Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक संस्थान की तरफ से आप सभी का स्वागत करती हूँ। आप सभी को जो मुझसे बड़े हैं सभी को प्रणाम, छोटों को प्यार और जो मेरे हम उम्र हैं उनको बहुत बहुत प्यार और आशीर्वाद। आज का एक नया वीडियो है, उस नए वीडियो के साथ आपका दिन शुभ हो, मंगल हो। आज है शनिचरी अमा, आज है भौम अमावस्या। भौम अमावस्या का मतलब वो अमावस्या जो मंगलवार को पड़ती है उसको हम कहते हैं। तो आज का एक खास प्रयोग है, आज आप क्या कर सकते हैं, शाम को सात बजे आपको ये प्रयोग करना है और आपको सिर्फ करना इतना है कि आपके जो भी तिजोरी है जिसमें भी आप सामान रखते हैं, आपको एक सफ़ेद रंग पे पेपर पे मंत्र लिख के लाल रंग के पेन से उसमें रख देना है। यानी कि क्योंकि आजकल आपको पता है, मुझे भी पता है, लॉकडाउन चल रहा है, तो आपके घर में जितनों जो चीज़ें रखी हुई हैं हम उसी पे बताएंगे। तो कोई भी वाइट रंग का पेपर लेना है और उस पर मंत्र लिखना है लाल रंग के पेन से, उसको आप अपने पास रखकर मंत्र बोलते हुए और फिर आपको उसको अपनी तिजोरी में रख देंगे या अपनी पूजा वाले स्थान पर रखेंगे। उस पर रोज़ धूप धूप या अगरबत्ती जलाएंगे तो आपके ऊपर जो भी परेशानी है वो ख़त्म होगी और आपके पास बहुत सारा धन बरसेगा। वो मैं आपको मंत्र बताऊंगी, लेकिन इसके साथ साथ मैंने आपको बताया था पहले भी, तान्या शरण जो है वो एयरपोर्ट पे जॉब चाहती है और प्रेमचंद यादव जो है, प्रेम चंद यादव को शिखा रानी से शादी करनी है। इसके अलावा जो एक लड़की और है जिसका मेरे पास मनोकामना आई थी, क्योंकि उन्होंने बोला था कि तीन बार बोलना है, <clears throat> तो वो ये था कि जॉनी चाहते हैं कि जॉनी और मनीषा जो है इन दोनों का, ये लोग इंडिया से बाहर रहते हैं, इनकी पीआर हो जाए ऐसा ये चाहते हैं। तो इनकी ये जो तीन लोगों के नाम मैंने बताए हैं, इसके अलावा जो शोभा केसरी है उसकी शादी रोशन से हो जाए और पिरोशा की शादी जो है हर्ष से हो जाए। ये मैसेजेस मेरे पास यूनिवर्स में भेजने के लिए आए थे। आप सभी जानते हैं कि मैं जब यूनिवर्स में मैसेज करती हूँ तो बहुत से लोगों के काम हो जाते हैं। तो ये मैसेजेस यूनिवर्स में भेजने के लिए आए थे, तो मैंने इसको यूनिवर्स में भेज दिया है कि इन सभी की मनोकामना को पूर्ण करने के लिए गणेश जी महाराज धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। प्रेमचंद यादव की शादी शिखा से और नंदिनी को संतान होने के लिए आशीर्वाद देने के लिए आपका शुक्रिया, धन्यवाद। और मनीषा और जॉनी का प्यार लगा देने के लिए शुक्रिया। और साथ में जो तान्या है उसको एयरपोर्ट पर जॉब देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। ये मैं आपसे प्रार्थना करती हूँ, शिवा केसरी और पिरोशा के लिए भी प्रार्थना करती हूँ। आप सब खुश रहें और हमेशा खुश रहें। मेरे सारे वो जो फॉलोअर्स हैं सभी खुश रहें, हमेशा खुश रहो, खुश रहो, खुश रहो, खुश रहो, खुश रहो, खुश रहो, सब आप सब खुश रहिए। और जिसकी ज़िंदगी में जो भी दुख है, दरिद्रता है या कोई भी तकलीफ़ है, तो उसको हमेशा के लिए क्या करना है, बाय बाय करना है। रात को सोते समय हमेशा अच्छा सोच के सोया करो और जब भी रात को सोते हो तो सोते समय एक हनुमान चालीसा पढ़ लिया करो। इससे क्या होगा, आपका नेक्स्ट डे बहुत अच्छा होगा। या फिर आपने अगर पूरे दिन में कोई भी गलती कर दी हो जाने अनजाने में, तो एक रात को हनुमान चालीसा पढ़ लीजिए और कह दीजिएगा I am sorry, मुझे माफ़ कर दीजिए। क्योंकि हनुमान जी एक ऐसे देवता हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि, राहु, केतु सारे इनके हनुमान जी के अधीनस्थ रहते हैं क्योंकि इन्होंने रावण की लंका से इनको छुड़ाया था, ठीक है? तो हनुमान चालीसा ज़रूर पढ़ा करो, रात को सोते समय पढ़ लीजिए, सुबह उठते पढ़ लीजिए, इससे आपको लाभ मिलेगा। तो आज हम बात कर रहे थे उस मंत्र की, वो कौन सा मंत्र है जिसको आपको आज शनिचरी अमावस्या को करना है तो आपको निश्चित रूप से लाभ होगा। तो यदि आप धन से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, आपको धन की बहुत ज़्यादा समस्या है, पैसा आपके घर में टिकता नहीं है, टिकता है तो रुकता नहीं है, रुकता है तो परेशानी होती है, खर्च हो जाता है इधर उधर फालतू की चीज़ों में। तो अक्सर अगर आपके घर में दरिद्रता बनी रहती है तो ये बेसिकली इंडिकेट करता है कि आपके घर में दोष है शनिदेव का और पितृदोष का, क्योंकि जब आपके कुल देवी देवता, पितृदेवता या शनि नाराज़ हों तो आपके वहाँ पैसा नहीं टिकता है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, पैसा जितनी जल्दी आएगा उतनी जल्दी उड़ भी जाएगा। <clears throat> तो पैसा खर्च करा देती हैं शक्तियाँ इधर उधर फालतू की चीज़ों में, जब आपसे शक्तियाँ नाराज़ होती हैं। जैसे कि अगर आपके ऊपर शक्तियाँ नाराज़ होंगी तो आपकी दवाइयों पे खर्चा करा देंगी, अगर आपसे शक्तियाँ नाराज़ होंगी तो ऐ फालतू में आपका पैसा चोरी हो जाता है। अगर आपसे शक्तियाँ नाराज़ होंगी तो आपका पैसा उड़ जाएगा, लुट जाएगा, डूब जाएगा, पैसा कोई मार खा जाएगा, कोई पैसा चोरी हो जाएगा, वॉलेट कहीं गिर जाएगा, ऐसे करके हो जाता है। जैसे कि मैं एक बार सड़क पे जा रही थी तो सड़क पे मुझे किसी का पर्स गिरा दिखा, तो उस पर्स में दस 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 रुपये करके, बीस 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 रुपये करके कुछ सिक्के थे, लेकिन ऐसा करके आ, कुछ पंद्रह सोलह सौ रुपये थे। तो मैंने वैसे ही पर्स उठाया और वैसे ही मैंने उसको जो है आगे बढ़ा दिया, ठीक है। तो कुछ लोग कहते हैं कि पड़ा हुआ पैसा जो है रास्ते में मिलता है तो उसको पास में रखना चाहिए, इससे आपकी लक्ष्मी संचित होती है, ऐसा भी कहा जाता है। सबकी अपनी अपनी सोच है, तो रख भी सकती हूँ और बढ़ा भी सकती हूँ, दोनों में से जैसा अच्छा लगे। तो आज जो मैं आपको उपाय बता रही हूँ वो अलग था, हटके था। मैंने आपको बता दिया कि आप क्यों परेशान रहते हैं, लेकिन आज के उपाय में मैं आपको बता रही हूँ कि आपको कहीं से बरगद का पर बरगद का पत्ता मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। उस पर आप लाल रंग के सिंदूर से या रोली से लिखेंगे श्रीम, और अगर आपको बरगद का पत्ता नहीं मिलता है तो सफ़ेद रंग के कागज़ पे भी लिख सकते हैं श्रीम। इसको लिखने के बाद आपको ओम श्रीम लक्ष्मी नमः का जाप करना है, जितना मैक्सिमम आप कर सकते हैं, क्योंकि आप भौम अमावस्या है तो ये लगेगा। और उसके बाद आपको उसको अपनी तिजोरी में रख लीजिए, अपने पास रख लीजिए, इससे आपको निश्चित रूप से लाभ होगा, आपके रुके हुए काम बनने शुरू होंगे और आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। तो आज का ये वीडियो इतना ही है। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। खुश रहिए, खुश रहिए, खुश रहिए। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.